आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, हमारे सामने प्रश्न है, निम्नलिखित समाकलनों का मान ज्ञात कीजिए। दिया गया समाकलन है एक बटा चार धन तीन साइन एक्स डी एक्स। इसे हल करना है। तो इसे हल करने के लिए हम ले लेते हैं आई के बराबर इसे, तो ये हो जाएगा एक बटा चार धन तीन साइन एक्स डी एक्स। इसका समाकलन करेंगे। तो sin x को हम दोस्तों देखिए कैसे बदल, इसे पहले परिवर्तन करेंगे और दूसरे रूप में लाकर हल करेंगे। कैसे? साइन दो थीटा का सूत्र हमारे पास होता है, वो क्या होता है? दो टेन थीटा पूरे का बटा एक धन टेन का वर्ग थीटा। तो यहाँ पे है sin x, तो यहाँ पे जब हल करेंगे तो थीटा की जगह पे यहाँ पे एक्स बटा दो आ जाएगा। तो ये देखिए ये हो जाएगा एक बटा चार धन तीन गुणा दो टेन एक्स बटा दो और यहाँ पे बटा में एक धन टेन का वर्ग एक्स बटा दो गुणा कर देंगे। तो इसे, और यहाँ चार से गुणा होगा इसका हल करने के लिए, तो यहाँ पे समाकलन dx पूरे का बटा चार गुणा एक धन एक धन टेन का वर्ग एक्स बटा दो धन तीन दूनी छः टेन एक्स बटा दो, ये हो जाएगा पूरे का बटा में एक धन टेन का वर्ग एक्स बटा दो। तो जो एक बटा में है टेन का वर्ग एक्स बटा दो वो ऊपर चला जाएगा, तब क्या आएगा? ये हो जाएगा, ये होगा एक धन टेन का वर्ग एक्स बटा दो गुणा डी एक्स पूरे का बटा, पूरे के बटे में क्या है? ये है चार धन चार टेन का वर्ग एक्स बटा दो धन छः टेन एक्स बटा दो, ये होगा। अब यहाँ से मैं इसे हल करने के लिए टेन एक्स बटा दो को टी मान सकता हूँ, क्योंकि टेन को टेन एक्स बटा दो को टी मानेंगे तो ऊपर में क्या है, एक धन टेन का वर्ग एक्स बटा दो है, उसका अवकलन क्या होता है, सेक का वर्ग एक्स बटा दो होता है। देखिए इसे हल कैसे करेंगे, तो एक धन टेन का वर्ग थीटा बराबर क्या होता है, ये हो जाता है सेक का वर्ग थीटा, ये होगा। तो इसके जगह पे देखिए एक धन टेन का वर्ग एक्स बटा दो के जगह पे मैं क्या लिख सकता हूँ, सेक का वर्ग एक्स बटा दो गुणा डी एक्स पूरे का बटा। अब यहाँ पे यहाँ पे हल करने के लिए क्या करेंगे, चार उभयनिष्ठ ले लेंगे, तो ये हो जाएगा टेन का वर्ग एक्स बटा दो धन, ये हो जाएगा छः बटा चार टेन एक्स बटा दो धन एक, ये आएगा। तो टेन एक्स बटा दो को टी मान लेंगे, और तो यहाँ से पहले इसे दो तीन छः, दो दूनी चार, ये कट गया, तो तीन बटा दो टेन एक्स बटा दो हो गया यहाँ पे। और देखिए माना कि टेन एक्स बटा दो टेन एक्स बटा दो बराबर टी। तो इसका अवकलन सेक का वर्ग एक्स बटा दो गुणा एक बटा दो बराबर गुणा डी एक्स गुणा डी एक्स बराबर डी टी। तो हमें क्या चाहिए? सेक का वर्ग एक्स बटा दो गुणा डी एक्स चाहिए। तो यहाँ से सेक का वर्ग एक्स बटा दो गुणा डी एक्स के जगह पे क्या आ जाएगा? दो गुणा डी टी आएगा। तो अब इसे हल करते हैं। तो देखिए अंश के जगह पे, अंश मतलब सेक का वर्ग एक्स बटा दो गुणा डी एक्स, इसके जगह पे आएगा दो डी टी। तो समाकलन एक बटा चार बाहर में है, समाकलन दो गुणा डी टी पूरे का बटा में टी का वर्ग धन तीन बटा दो टी धन एक, ये है। तो दो को भी बाहर ले जाएंगे तो क्या बनेगा? दो बटा चार गुणा समाकलन डी टी बटा, इसका पूर्ण वर्ग बनाने का प्रयास करेंगे हर में, तो टी का वर्ग धन दो गुणा टी गुणा तीन बटा चार, तो वापस तीन बटा दो टी आएगा धन, अब मतलब तीन बटा चार का वर्ग जोड़ेंगे और उसके घटा भी देंगे, धन तीन ऋण तीन बटा चार का वर्ग धन एक, ये हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों अब क्या आ रहा है, ये होगा दो एकम दो, दो दूनी चार, तो एक बटा दो समाकलन डी टी बटा में यहाँ से क्या बन गया, ए का वर्ग धन दो ए बी धन बी का वर्ग, यानी टी धन तीन बटा चार पूरे का वर्ग आ रहा है, और ऋण यहाँ से तीन तिया नौ बटा सोलह धन एक ये आएगा। तो इसे हल करने पे हमें क्या प्राप्त होगा, एक बटा दो गुणा डी टी पूरे का बटा टी धन एक तीन बटा चार का वर्ग ऋण नौ बटा सोलह ऋण नौ बटा सोलह धन एक, इसे हल करने पे क्या आएगा, ये हो जाएगा धन सात बटा सोलह, ये बन गया। तो अब मैं इसे सूत्र के रूप में लिखने के लिए देखिए लिख सकता हूँ एक बटा दो डी टी बटा टी धन टी धन तीन बटा चार का वर्ग धन करणी सात बटा चार का वर्ग, ये लिख दूंगा। अब ये लिखूंगा तो दोस्तों इसके में सूत्र बन रहा है, कौन सा सूत्र के रूप में आ रहा है देखिए, ये ये हो जाएगा समाकलन एक बटा टी एक्स का वर्ग धन ए का वर्ग डी एक्स। तो इसका हल होता है एक बटा ए टेन का इनवर्स एक्स बटा ए धन सी, जहां सी है समाकलन अचर। तो इस सूत्र से प्रयोग से हल करेंगे तो x के जगह पे t है यहाँ पे, तो ये बन गया एक बटा दो गुणा एक बटा ए के जगह पे क्या है करणी सात, क्या है करणी सात बटा चार टेन इनवर्स एक्स के जगह पे t धन तीन बटा चार और ए के जगह पे करणी सात बटा चार, ये हो गया धन सी। अब t का मान रख देते हैं और इसे हल कर देते हैं, तो ये हो गया चार बटा दो गुणा करणी सात गुणा टेन का इनवर्स, क्या होगा चार टी धन तीन पूरे का बटा चार गुणा चार बटा करणी सात, ये लिख सकते हैं इसे। तो चार से चार कट गया, धन सी, ये बटा में था ऊपर चला गया। अब क्या आ गया, ये हो गया दो एक कम दो, दो दूनी चार, तो ये आ गया दो बटा करणी सात गुणा टेन का इनवर्स, टी किसे माना है हमने टेन एक्स बटा दो को, तो चार टेन एक्स बटा दो धन तीन पूरे का बटा करणी सात धन सी।
ये आएगा, यही हमारा अभिष्ट हल होगा आई के बराबर। धन्यवाद, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आए।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।